देखिए दोस्तों, RAS pre 2018 की जो एग्ज़ाम हुई है उसका जो रिवाइज रिजल्ट आया है उसके बाद में छात्रों ने आंदोलन कर रखा है। वह आंदोलन अभी तक थमा नहीं है। आप यहां पर देख सकते हैं, RAS pre 2018 की परीक्षा के परिणाम की विसंगतियों को लेकर चीफ मिनिस्टर जो अशोक गहलोत हैं उसको ज्ञापन दिया गया है। सैकड़ों राजस्थान यूनिवर्सिटी के विद्यार्थियों ने एक दल नेता अशोक महला और विश्राम मीणा के नेतृत्व में जो मुख्यमंत्री आवास है, निवास है, वहां पर गए हैं और अशोक गहलोत से मिले हैं। ये जो दल है वो अशोक गहलोत से मिला है। रोस्टर प्रणाली के आधार पर पुनः परिणाम जारी करने की मांग की गई है। तो RAS pre 2018 की जो एग्ज़ाम हुई थी उसका परिणाम है वो पुनः जारी करने की मांग की गई है और चीफ मिनिस्टर जो अशोक गहलोत हैं उनको ज्ञापन सौंपा गया है। देखिए देखिए ये जो ज्ञापन दिया गया है उसकी तस्वीर आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसमें लिखा गया है, RAS प्रारंभिक परीक्षा 2018 के परिणाम की विसंगतियों को दूर करके परिणाम संशोधित जारी करने के संदर्भ में ये ज्ञापन है वो दिया गया है। माननीय मुख्यमंत्री महोदय, उपरोक्त विषय में विसंगतियों में सुधार करने के क्रम में हमारी मांग है कि RAS प्रारंभिक परीक्षा में रोस्टर प्रणाली के आधार पर परिणाम पुनः जारी किया जाए। परिणाम में अनारक्षित वर्ग के में आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को लाभ नहीं दिया गया है, जो संविधान के अनुच्छेद 16 का उल्लंघन है। अतः अनारक्षित वर्ग में उन सभी अभ्यर्थियों को शामिल करके परिणाम जारी करना चाहिए जिन्होंने वरीयता क्रम में अधिकतम अंक प्राप्त किए हैं, चाहे वो किसी भी वर्ग के हो। विस्तारित परिणाम 13 दिसंबर 2018 की बजाय सिर्फ ओबीसी और एमबीसी वर्ग के अभ्यर्थी हैं उन्हीं को लाभ मिला है। विस्तारित परिणाम में टीएसपी एससी वर्ग की कट ऑफ को भी ओबीसी वर्ग की तरह सामान्य वर्ग की कट ऑफ है उसको बराबर करना चाहिए था, जो सामान्य कट ऑफ से ज़्यादा है। अतः आपसे निवेदन है कि राजस्थान लोक सेवा आयोग को निर्देश जारी करें और संवैधानिक प्रावधानों के अनुसार अनारक्षित सीटों के लिए सभी वर्ग के अभ्यर्थियों को समान मानकर उनसे वरीयता क्रम में अधिकतम अंक प्राप्त अभ्यर्थियों को सफल करें एवं शेष बचे अनारक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों से न्यूनतम प्रतिनिधित्व आरक्षण व्यवस्था के आधार पर आरक्षित सीटों के लिए परिणाम जारी करें। तो ये जो इम्पोर्टेंट ज्ञापन है वो दिया गया था, ये आप नीचे कैंडिडेट देख सकते हैं, सभी के सिग्नेचर करके मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को ये ज्ञापन है वो सौंपा गया था। तो RAS जो प्रारंभिक परीक्षा का रिवाइज रिजल्ट है वो जारी होने के बाद में एक बार फिर से इसके ऊपर बहस है वो छिड़ गई है। तो देखते हैं आगे क्या होता है, क्या इसका रिजल्ट है वो फिर से जारी किया जाता है या फिर नहीं किया जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट खबर आई थी जो आप सभी के साथ में शेयर करना जरूरी है। इसी तरीके के लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ में घंटे के आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर प्राप्त हो सके।